बिचेपी ने फ्लॉप शुकरार देते हुए जारखन में सताधारी, जारखन मुक्ति मोर्च और कॉंग्रस पर निशाना साथा तो जेमेम ने प्रेस कॉंफरेंस कर बीचेपी को आड़े हाथ हो लिया तो बंद टाई टाई फिस हो गई है क्योंकि जारखन के किसान जानते है कि प्रधान मंतरी जी क्रिशी के छित्र में किसानों के आई को दुगना करने के लिए नए क्रिशी कानून बनाने का काम किया है मजदूर हो व्यापारी हो परिवहन संचालक हो गिवा हो महिला हो या अन्य बैंक या अनसंसाओ के कर्मचारी सब उने किसान के साथ एक साथ ख़ड़ा होकर या प्रकट किया है कि हम जो भी लोग इमान की रोटी खाते है मेहनत कि तरह से साफ और उसकी तस्वीर भी साफ हो गई किसी भी राजिनितिक जल ने अपना जण्डा लगाया है न बैना लगाया है हम उनका संबान करते हैं उनके कौस को संबान करते हैं आज खिसान का बेटा गलवान घाटी में भी खड़ा थे, कश्मीर में भी तैना थे और राजिस्थान गुजरात कश्में भी तैना थे, वारुनाचल से लेकर प्रिपुडा तक तैना थे, वहां कोई वेफसाई का बेटा तैना थे नहीं है. कि सरकार में यूरिया की काला बाजारी होती रही, आप बताईए कि यूरिया की काला बाजारी में सरकार ने काला बाजारी को रोकने के लिए, किसी कमपनी, किसी परतिस्थान, किसी विक्रेता, किसी दलाल, किसी विचोलिये के पास छापा मारने का काम किया, उसको बंद करने क काम किया उसको खत्म करने का काम किया वहा के चुनाओं के संदर में उनके मेनुफेस्टों में पेज नंबर 17 के पॉइंट नंबर 11 में दर्ज है कि हमारी सरकार आएगी तो हम मंडी को समाप्त करने का काम करेंगे अगरिकल्चर प्रोड्यूस्ट मार्केट कमिटी जिसको एप एपी एमसी का हलाता उस एक्ट को हम निरस्ट करेंगे यह कॉंग्रेस का चरिकल्चर अलूमी नहीं हम लोग कहते हैं न जूट का राजा बजा रहा है बाजा एक पर एक जूट धान के खरिक पर भी बोले एक संसा है भारत सरकार जिनको महारत आसिल है जो विशेशग्य संस्था है इंडियन काउंसिल फॉर एग्रिकल्चर रिसेर्च उनके द्वारा कहा गया है कि बारा प्रतिशक तक कि नमी यदि किसी अनाज या कपास में रहे तब उसकी खरिदारी कर उसको स्टोरेज किया जा सकता है अन्यथा वो व्रिथा जाएगा मंतरी जी के अपील पर भी जारकर्ण के किसानों ने उस अपील को मंतरी के निर्देश को यह मंतरी जी के ने जो कहा उसको यहां के किसानों ने ठुकराने का काम किया डंभीर兩 गैकरावर्ट से हमलोग बचना चाहते हैं लेकिन यह राज दर के या हेमंट जी शासन नहीं चलाईए या हम अनु के हम दरेंगे नहीं हेमंत जी धरेंगे नहीं हेमंत जी अर्ट के सौसन चलाईगे यह हम लोग